नमस्ते करें स्वागत आप सभी का मार इस यूटीव चैनल जी वीटी जी के बार ट्रिक 99 यूटीव चैनल में आप सभी का पुना एक बार स्वागत है यह दोस्तों बहुत दिनों से कोई वीडियो नहीं आ रहा था उसका एक रिजन है वह हम बता देंगे बाद में फिलाल य कैसे था लास्ट में एक gefश वे टिया मैंने तो बिसमीके कहीं को का आने है सघ्ठ मेने यह जाना दिया फिरी आपको यह बता दो कि क्लम के रेकेंसी आयीजती दे перек rich कंव आएगी कि यह नहीं दे सकते हैं कोई भी टीचर Нे हुआ सकते सब को कंबना सभ्स बेशना हैं हमें को तो प्लीज रिक्वेस्ट है कि इस बार इस वेकंसी को मत जाने दो हाथ से आप लोग यह चला गया तो फिर दूसरा वेकंसी देखना पड़ेगा रेलबे के वेकंसी के लिए आंख मुन लेजिए कि आएगी फिर और यह जो वेकंसी आएगी वह एक्टिव मोड में आएगी य तो सबसे पहले उस चीज़ को ध्यार में रखिए आप चली हम आपको बता देते हैं कि एल्पी टेक्नीशन की स्लेबर्स क्या होती है एल्पी टेक्नीशन कौन भर सकता है इसके वारे में आपको हम बैग्राउंड में साइड में दिख रहा होगा दिखा देंगे या फिर फ हो एल्पी यानिक असिस्टेंट लोको पाइलेट जिसे ड्राइवर कहते हैं या फिर लोको पाइलेट कहते हैं और टेक्नीशन दोनों के लिए इलिजबल हो सकते हो हम बढ़ सकते हैं आप जब यदि आप 10th प्लस आइटिए किये हैं तो यदि नहीं बात दिए 10th प्लस आइटिए इसमें कोई percentage requirement नहीं है आप किसी भी बोर्ड से हो आपका पास हो यानि कि 10th में आप qualify कर चुके हो और आइटिए भी qualify किये हो कितना भी percentage है वो माइने नहीं रखता है इसमें percentage का requirement नहीं है इसमें आप भले ही आइटिए NCVT से किये हो या से किये हो यानि state level से किये हो या national level से किये हो आपको राज सरकार या फिर आपके सरकार से किये हो आप कोई issue नहीं है ठीक है यह रहा उनके लिए जो 10th के हैं अब रही PCM में सोसरे बहुत सारे इस्टोरेंट मैंने graduation complete करने क्या में बढ़ सकता हूं हाँ बढ़ सकते हैं लेकि आप science background से हो तब क्योंकि जो यदि आपके पास ITI नहीं है या कोई technical degree नहीं है बीटेक नहीं है डिप्लोमा नहीं है तो आप क्या अगर सकते हो only PCM फिक्स कमिस्टी मैथ से आपकी होनी चाहिए क्या 12th बाढ़नी फिक्स कमिस्टी मैथ से होनी चाहिए तब आप के बल technician के ल technician के लिए Character आई के लिए अप यहां कि लिए भर सकती हो उसके बाद जो engineering भी ठेक कर रखे हैं डिप्लोमा कर रखें हँ आप कि के लिए आप दूसरे टॉपिक पर बात करते हैं कि ज्यादा तर इस टॉपिक पर बात करेंगे वीडियो लंबा हो जाएक आप लोग देखोंगे नहीं मेरा रिजल्ट किया हुआ मैं क्या करता हूं उसके बारे में भी बता देंगे आपको कुछ दिन पहले अपनी मेरा रिजल्ट दे होगा तो मैंने क्यों करूं नहीं हिसाफ से मैंने कर नहीं ह्याद पहले बार में जब एक्जाम हुआ था दोहजार अठाटव में तो कटफ कितना है याद नहीं है लेकिन तूरिवाइज दिया गया था मैं वेस्टर मुंबैus से था मैंने फॉर्म फिलिप था वेस्टर मुंबैusitel एकसे सुने में रिजाब सर्टर में रॉक लोग ​ वेस्टर रिजान दौन का बाषंज एक साथ नीकला वहाएं तह Πर रहें चाहसे संटनलने मुंबई मैंने कोई exam नहीं दिया था यानि कि government सरकारी नोगरी की PC जब मैंने लगा है तो बहुत दूसरा ठाड़े से समझें क्योंकि इससे पहले हम Delhi में VTEC की preparation करने के लिए गये थे और किसी गरान बस वह भी complete नहीं कर पाये लेकिन इससे गाँ में आगा कि मैंने बेसी कम्लेट कर रखा बेसी किया mathematics से मैं eligible था PCM के लिए यह ने में तुन्होंने कहा कि एक बहुत से ट्राइ करो PCM से हो अच्छा है हो सकता है ट्राइ करो यह जाओ है मैंने इस वीडियो में चर्चा किया कि के बल एक बुक से आप निकाल सकते हो तो मैंने एक लिए अजया ने तो इतना मतलब क्या है एक बुख कौन सा बुक है तो बता दू आपको बहुत सार्ट कहेंगे कि इस बुक से संभब नहीं है लेकि मैं बतादो आपको वह एक बुक केबल स्पीडी का साइंस था स्पीडी का से बीटि Moment के लिए कुछ किना है था अपांडल को सब्सक domains सब्सक्राइं गया हुआ जिए थी फिर सीड़र चनूंना इसभी और लिए इत्युक्त में तर्स भूजिपऑ किना के सब्सक्रारे करें इस कब्ल yelled यह बता दू कि बैंक का मैं इससे पहले प्रफेशन एक साल किया था मेरा ग्रामीन बैंक में CBT फर्स्ट निकला हुआ था और गलती से मैंने हिंदी ले लिया था मैंने यह समझ करके हिंदी एजी होता है मेरे मेरे में में लेकिन हिंदी के चलते मेरा आउट हो गया उसके बाद यह आया था में यही वाला किया मैं इसका किया किया था प्लैटफॉर्म का बुक मैंने जितना भी कोश्टन बैंक होता है 2008 से पहले का रेलवे वाला साइंस से रिगार्डिंग मैंने उसको मगवाए मसल्ड कोश्टन में मेंने कोई सेट आल यह एक लग होता है कोई पास क करता है को यह क्लास सेे कोई पिर पर दी बताता हूं हो सकता कोई दूसरा है कि मैंने वह धेटेश द्वाशित में था तीन वार्वा camera अन्य होता हुर। सुल्यूशन रहता है। उस सुल्यूशन सही लाइन वाइन मैंने कॉप्लीट कर रखा था। मैंने सब्सक्राइब कर सकते हो। आपको जो ट्रेड चाहिए स्लेबस आपको पता होनी चाहिए सबसे पहले यह बता देता हूँ स्लेबस होता है कि आपको सबसें पहले čाहिक स्लेबस होनी के सबमसुर्ण सकते हैं उनका वहां न कहीं है ही मतलब CBT1 निकल लेगा ही निकल ही जुगा समझें CBT2 की प्रप्रेशन कर ली है उसे मैक्सम फेल होते वह ही स्कोरिंग है दो CBT1 में यह होगे 10 नमर का current affair जीए जीए की जो भी होता है वो सपोस्त है तो यह qualifying nature कराता है 45-42% के आसपस में साइध जेनरल के लिए या फिर इस हिसाब से लाना होता है तो यह qualifying nature का है यह नमबर नहीं जोड़ता है CBT2 में आपका part A और part B में बटा रहता है part A जो होता है पार्ट A 100 नमबर का होता है जो जो मेरिट के लिए count होता है इसका नमबर इसी पर मेरिट बनती है और part B केबल trade का होता है जिस trade से आप हो यदि आप PCM से हो तो PCM से पूछेगा यदि आप फीटर से हो फीटर से पुछा जाएगा पीटर ट्रेड चेर्ट पुछा जाते है और और कुछ नीए यदि आप electricity तो पुछा जाएगा यदि आप इस हिसाफ से वह पुछ ट्रेड होता है उसमें साइध मेरे हिसाफ से क्वालिफाइग करना होता है 30-32 नमर काफी है उसमें 75 नमर का होता है इसमें क्या है कि आप ट्रेड में फेल कर जाते हो भला ही आप पार्ट ए में आपका सौ में 90 नमबर है फिर बीच को भी चेक नहीं होगा यानि कि आपका उसका कोई वैल्यू ने रहेगा इसलिए आपको से बीटी टू में ट्रेड को पहले पास करनी ही करनी है फिर से बीटी ढूंब का जो पार्ट होगा वह ऊछ रचाहल बनेगी जो अलपी परिफ्रेंस डाल रखें पहले तो उनका साइक होगा अब टेग्मिंशन में कोई साहल को लगा थेग्निशन वह डार्यक्ट में बनेगी में साइक होगा जिसका 70 परसेंट और 30 परसंट के हिसाब से नंबर काउंट होता है ठीक है उसके हिसाब से मेरिट बनेगी तो आइटे वाले को लिए तो नड़ा मों का है फिर जो कर रखा है उनको बढ़िया है कि लगजाना चाहिए यह रहा बुक की जरनी मैंने बता दिया कि मैंने केबल स्पीडी पढ़ा और कोश्टन बैंक प्लेट सब्सक्राइब कर लिए तो कर लेता हूं लेकिन स्लेबस एक किताब मुश्किल से 15 दिन बढ़ा 15 दिन पढ़ा दिन दात करके मेरा 22-23 मार्स के इस से मार्स आया था और 29 होकर के शायद 33-34 नमबर के आस पास नमबर था देख लेंगे बेग्राप में बता देंगे